कैसे हैं आप सभी? मैं पुष्पेंद्र आपके अपने चैनल Exam Station पर आप सभी का स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और ये जो क्लासें चल रही हैं इन क्लासों का आनंद ले रहे होंगे। चलो आओ देखते हैं रचना एवं रचनाकार तथा उनकी विधाएं के ये आज दूसरा वीडियो है। इसमें क्वेश्चन नंबर सोलह से करवाने थे, यानी क्वेश्चन नंबर एक से पंद्रह तक पहली वाली वीडियो में करवा दिए गए हैं। ये बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, इन सभी को आप एक बार अवश्य देख लीजिएगा। चलो जो भी नए कैंडिडेट हैं वो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जो हमारे पुराने कैंडिडेट हैं वो सभी लाइक और शेयर कर दें, ठीक है ना। चलो सभी को राम राम, जय हिंद। चलो आओ देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है। केशवदास द्वारा रचित अध्यात्म ग्रंथ का नाम क्या था? यानी केशवदास के ये जितने ग्रंथ ये तो अगर एक हिसाब से देखा जाए तो सभी केशवदास के हैं, बट इसमें ये शब्द लिख गए आध्यात्म या आध्यात्मिक ग्रंथ का नाम क्या था, तो यहाँ पर हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा विज्ञान गीता। क्या बी, विज्ञान गीता, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक। अगर बात किया जाए रामचंद्रिका की तो ये भी इन्हीं का, हाँ, इन्हीं का ग्रंथ है। और रस कवि प्रिय और रसिक प्रिय ये भी दोनों तीनों, यानी रामचंद्रिका, कवि प्रिय, रसिक प्रिय, ये तीनों इन्हीं के ही ग्रंथ हैं। अब अगर बात किया जाए कि इसकी रामचंद्रिका की, तो रामचंद्रिका राम के चरित्र पर आधारित काव्य है। रामचंद्रिका राम के चरित्र पर आधारित काव्य, जिसे केशवदास ने तुलसीदास के रामचरितमानस की प्रतिस्पर्धा में एक रात्र में ही पूर्ण की है। यानी ये जो रामचंद्रिका ग्रंथ है, रामचंद्रिका ग्रंथ है, ये एक रात्र में पूर्ण किया गया ग्रंथ है। कितने रात में? एक रात में पूर्ण किया गया ग्रंथ है। कौन? रामचंद्रिका, ठीक है ना। तो इसका सोलह का राइट आंसर हो जाएगा बी, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर सत्रह देखें, ज्ञानदीप किसकी रचना है? ज्ञानदीप किसकी रचना है? तो यहाँ पर हो जाएगा शेख नबी। शेख नबी की रचना है कौन? ज्ञानदीप शेख नबी, ठीक। यानी C is the right answer हो जाएगा सी इसका। किसका? सत्रह का सी। ये जौनपुर जिले के हैं कौन? शेख नबी जौनपुर जिले के हैं, ठीक है ना। अगर बात किया जाए ज्ञानदीप, तो ज्ञानदीप जिसकी रचना था तो एक वहाँ के एक राजा थे ज्ञानदीप और रानी थी देवजानी की कथा इसमें लिखी गई, किसमें? ज्ञानदीप में, ठीक है ना। और किसने लिखी? शेख नबी ने लिखी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, ठीक।
तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा सी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कह रहा है? रामचंद्रिका की रचना किसने की? रामचंद्रिका की रचना किसने की? अब देखो ये क्वेश्चन पहले आ चुका है। क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट देखिए, ठीक है ना, क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट देखिए, उसमें दिया हुआ था केशवदास द्वारा रचित आध्यात्मिक ग्रंथ क्या था, तो उसमें क्या था? आध्यात्मिक ग्रंथ विज्ञान गीता था। अब ये केशवदास द्वारा रचित रामचंद्रिका पूछ रहा है। अब क्या कह रहा है? रामचंद्रिका की रचना किसने की थी? रामचंद्रिका की रचना किसने की? तो कौन हो जाएगा? केशवदास हो जाएँगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, ठीक। अब यहाँ पर बात करें कि देखो केशवदास रीतकाल के एक प्रसिद्ध कवि रहे। इन्होंने रामचंद्रिका, कवि प्रिया, रसिक प्रिया, रतन बावनी जैसे ग्रंथों की रचना की। किसकी किसकी? रामचंद्रिका, कवि प्रिया, रसिक प्रिया, रतन बावनी जैसे प्रसिद्ध ग्रंथों की रचना की। कौन? केशवदास ने, ठीक है ना। तो इसका अठारह का राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी केशव दास, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या कह रहा है? अब क्वेश्चन नंबर उन्नीस में लिखा हुआ है जयशंकर प्रसाद जी की पहली कहानी कौन सी थी? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? एक गुंडा, सालवती, ग्राम और मछुआ। उनमें पूछा है, उनकी कहानियाँ नहीं पूछा, उनमें पहली कहानी पूछा है कि उनकी जयशंकर प्रसाद जी की पहली कहानी कौन थी। तो इसमें पहली कहानी में आ जाएगा ग्राम, ठीक है ना, यानी इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, ठीक। अब अगर इनकी और कहानियों की बात करें, अगर ग्राम की ही बात करें तो ये 1911 ईस्वी में लिखी गई थी। कब? 1911 ईस्वी में लिखी गई थी। इनकी और प्रसिद्ध श्रेष्ठ कहानियाँ जैसे हो गई आकाशदीप हो गई, गुंडा हो गया, सालवती हो गई, मछुआ हो गया, ठीक है ना, और नूरी हो गई इत्यादि हो गई, ठीक है ना। तो ये सभी, बट उनकी पहली कहानी ग्राम है। बाकी ये जैसे गुंडा हो गया और सालवती हो गया और मछुआ हो गया, ये सभी इनकी ही कहानियाँ हैं, बट पहली कहानी इनकी ग्राम थी, ठीक है ना। तो 19 का राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी ग्राम, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 20। क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 20 में लिखा है सीता वनवास से संबंधित एक काव्य कौन सी थी? सीता वनवास से संबंधित एक काव्य कौन सी थी? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? प्रवाद पर्व हो जाएगा। क्या? प्रवाद पर्व, यानी D is the right answer हो जाएगा किसका?
बीसवें क्वेश्चन का डी आंसर सही हो जाएगा। प्रवाद पर्व गीता वनवास से संबंधित काव्य रचना है। इसमें कवि श्री नरेश मेहता ने सीता के चरित्र पर धोबी द्वारा लांछन लगाने एवं पूर्व में सीता के साथ हुए अनुचित व्यवहार से संबंधित तथ्यों को वर्णन किया है, ठीक है ना, किसमें? प्रवाद पर्व में, ठीक। तो 20 का राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी प्रवाद पर्व, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं 21। क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है हिंदी का प्रथम समाचार पत्र 1826 में कहाँ से प्रकाशित हुआ था? अब देखिए यहाँ पर बात आ जाती है कि हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन था। पिछली वीडियो में बता चुका हूँ कि हिंदी का प्रथम समाचार पत्र था उदंत मार्तंड, ठीक है ना। तो इसको संपादन किसने किया? पंडित जुगल किशोर ने किया था। किसका ने? पंडित जुगल किशोर ने किया था। और कहाँ से किया था? 30 मई 1826 ईस्वी को। अब 30 मई 1826 ईस्वी को कहाँ से किया? कलकत्ता से किया, ठीक है ना। इसका उदंत मार्तंड का प्रकाशन 1830 मई 1826 में कहाँ से प्रकाशन हुआ था? कलकत्ता से हुआ था। किसने किया था संपादन? पंडित जुगल किशोर ने किया था, ठीक है ना। तो 21 का राइट आंसर हो जाएगा सी, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है? बहुत ही सरल क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 22 है। क्वेश्चन नंबर 22 लिखा हुआ है, गोदान का लेखक कौन है? यानी गोदान एक रचना है, उसकी रचना किसने की है या उसके लेखक कौन है? तो यहाँ पर हो जाएगा मुंशी प्रेमचंद हो जाएगा। क्या? मुंशी प्रेमचंद, यानी A is the right answer हो जाएगा। अब यहाँ पर बात करते हैं, ये एक उपन्यास है गोदान, एक उपन्यास किसका? मुंशी प्रेमचंद। और इनके द्वारा अन्य बहुत सारे उपन्यास लिखे गए, जैसे रंगभूमि, कर्मभूमि, गबन हो गया, प्रेमा हो गया, सेवा सदन हो गया, मंगलसूत्र हो गया। जैसे ये एक मंगलसूत्र ये अपूर्ण है, यानी ये पूरा नहीं लिखा गया है, ठीक है ना, ठीक। अब यहाँ पर ये देखो महादेवी वर्मा, अगर महादेवी वर्मा की बात करें तो ये किस वाद की कवि कवित्री थी? तो ये एक छायावादी कवित्री थी। इनकी प्रमुख रचनाएं जैसे निहार, रश्मि, नीरजा, दीपशिखा, यामा, ये इनकी प्रमुख रचनाएं हैं, ठीक है। अब बात करते हैं चतुरसेन शास्त्री की, यानी ये सी ऑप्शन का चतुरसेन की। तो ये चतुरसेन एक महान उपन्यासकार हैं। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं वैशाली की नगरवधू, रक्त की प्यास, आलमगीर आदि इनके प्रमुख उपन्यास है। रंगेय की बात करें, रागेय राघव की बात करते हैं, तो अगर इनमें रागेय राघव की प्रमुख रचना है मुर्दों का टीला, ठीक है ना, मुर्दों का टीला, मेघावी, पांचाली और प्रतिदान, ठीक है ना, ये इनकी प्रमुख रचना है। तो गोदान का लेखक कौन है? मुंशी प्रेमचंद, यानी A is the right answer हो जाएगा बाईसवें क्वेश्चन का A is the right answer. तो क्वेश्चन नंबर देखते हैं तेईस। क्वेश्चन नंबर तेईस क्या कह रहा है? इसमें लिखे श्री रामचरित मानस, श्री रामचरित मानस की रचना किस कवि ने की? ये तो बहुत ही सरल क्वेश्चन हो गया। श्री रामचरितमानस की रचना किसने की है? तुलसीदास ने की है। बाबा तुलसी ने श्री रामचरितमानस की रचना किया है। अब अगर इसकी बात करें कि इनकी अन्य रचनाएं हो गई तो बरवै रामायण हो गया, रामलला नहछू हो गया, गीतावली, विनय पत्रिका, ठीक है, पार्वती मंगल, ये इनकी प्रमुख रचनाएं हो गई। ठीक, तो इसका अगर बात करते हैं श्री ये तुलसीदास किस काल के कवि थे, तो ये मैंने क्वेश्चन पहले बता चुका हूँ कि ये भक्त काल के और राम भक्ति शाखा के कवि थे। किसके? राम भक्ति शाखा के कवि थे। कौन? तुलसीदास जी, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी। तेईस का क्वेश्चन नंबर तेईस का राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी तुलसीदास। ठीक, क्वेश्चन नंबर देखते हैं चौबीस। क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या कह रहा है? ठीक, आधे अधूरे किस विधा की रचना? क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या कह रहा है? आधे अधूरे, ये आधे अधूरे किस विधा की रचना है? तो ये किस विधा की रचना हो जाएगी? ये एक आधे अधूरे एक नाटक है, ठीक है ना। ये नाटक किसने लिखा है? किसने लिखा है? तो आधे अधूरे नाटक मोहन राकेश ने लिखा है। किसने लिखा है? मोहन राकेश ने। तो चौबीस का आंसर हो जाएगा सी। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर देखते हैं पच्चीस। क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर पच्चीस कह रहा है जयद्रथ वध, जयद्रथ वध किसकी रचना है? ठीक है ना, जयद्रथ वध किसकी रचना है? तो यहाँ पर देखिए जयशंकर प्रसाद हो गए, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हो गया, मैथिली शरण गुप्त हो गए और महादेवी वर्मा हो गए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? मैथिली शरण गुप्त हो जाएगा। जयद्रथ वध की रचना किसने की? तो मैथिली शरण गुप्त ने की। किसकी रचना? जयद्रथ वध की रचना मैथिली शरण गुप्त की, ठीक है ना। अगर मैथिली शरण गुप्त की अन्य प्रमुख रचनाओं के बारे में बात करते हैं तो साकेत हो गया, गुरुकुल हो गया, भारत भारती हो गए, ठीक है ना, पंचवटी हो गई, ये सभी इत्यादि इनकी प्रमुख रचना है। जयशंकर प्रसाद की अगर रचना की बात करें तो पहले बता चुका हूँ, और महादेवी वर्मा की भी अभी बताया, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की भी बता चुके हैं, ठीक है ना। अब ज़्यादा अगर बताएंगे, अगर <clears throat> आगे आएंगे तो मैं फिर से एक बार बता दूंगा, ठीक है ना। चलो क्वेश्चन नंबर पच्चीस का सी आंसर हो गया, यानी मैथिली शरण गुप्त जयद्रथ वध की रचना की, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर देखते हैं छब्बीस है।
क्वेश्चन नंबर छब्बीस क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर छब्बीस में लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से छायावादी रचनाकार कौन है? यानी छायावादी रचनाकार कौन है? इनमें से किसमें से? नागार्जुन, मुक्तिबोध और सुमित्रानंदन पंत त्रिलोचन शास्त्री में छायावादी का रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर हो जाएगा सुमित्रा नंदन पंत छायावादी रचनाकार हैं। अन्य छायावादी रचनाकारों की बात करते हैं तो हो जाएगा जयशंकर प्रसाद हो जाएगा, महादेवी वर्मा हो जाएगा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये अन्य छायावादी कवि हो गए। और यहाँ पर इनमें से पूछा है, चार ऑप्शन में थे तो कौन हो जाएगा? सुमित्रा नंदन पंत हो जाएगा, यानी 26 का राइट आंसर हो जाएगा सी, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर बात करते हैं सत्ताईस के। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस क्या कह रहा है? सूरसागर, सूरसागर के रचयिता कौन है? सूरसागर के रचयिता कौन है? तो सूरसागर के रचयिता हो जाएंगे कौन? सूरदास हो जाएंगे, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, ठीक है ना। सूरसागर के रचनाकार कौन है? तो सूरदास हो जाएंगे, ठीक है ना। अब इनकी सूरदास की अन्य रचनाएं, ये सूरदास की अन्य रचनाओं के बारे में बात करें, शायद पीछे इनकी रचनाएं नहीं हुई तो बता देता हूँ। सूर सारावली, साहित्य लहरी, <clears throat> ठीक, सूर सारावली और साहित्य लहरी इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। तो सत्ताईस का आंसर क्या, क्या हो जाएगा? डी, ठीक। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस कह रहा है निम्न में रीति काल का कवि कौन है? यानी ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से बताना है रीत काल का कवि कौन है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हो जाएगा रीत काल का कवि कौन हो जाएगा? सी, यानी बिहारी हो जाएंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं जैसे जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराली निराला हो गया, और ये हो गए सुमित्रा नंदन पंत हो गए, तो ये किस काल के कवि थे? इसके जस्ट मैंने पहले बताया कि ये छायावादी थे। कौन से? छायावादी कवि थे, ठीक है ना। यहाँ पर 28 का राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी बिहारी। अब इनकी बिहारी के दो दोहों की बात करें, बिहारी सतसई हो गया, ठीक है ना। चलो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस। क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या कर, अट्ठाईस का क्वेश्चन नंबर क्या सही हो जाएगा? ऑप्शन सी, यानी बिहारी। किस काल के कवि थे? रीत काल के कवि थे। तो अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं उनतीस। क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर उनतीस कह रहा है उसने कहा था, ठीक है ना, उसने कहा था, उसने कहा था कहानी के लेखक हैं। उसने कहा था कहानी के लेखक कौन है? तो कौन हो जाएँगे? किशोरी लाल गोस्वामी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, प्रेमचंद, भगवान दास। तो इनमें से हो जाएगा, उसने कहा था कि लेखक हो जाएँगे चंद्रधर शर्मा गुलेरी। चंद्रधर शर्मा, चंद्र शर्मा गुलेरी यहाँ पर सही कर लीजिएगा, चंद्रधर शर्मा गुलेरी होगा, ठीक है ना। तो उनतीस का राइट आंसर हो जाएगा बी। ठीक, अब अगर बात करें कि किशोरी लाल की प्रमुख रचनाएँ इंदुमती और गुलबहार हो जाएँगे, ठीक है ना। किशोरी लाल गोस्वामी की ये रचनाएँ बता रहा हूँ, इंदुमती और गुलबहार हो जाएँगे। और चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की अगर बात करें तो सुखमय जीवन हो जाएगा, ठीक है ना। और अगर प्रेमचंद की बात करें तो प्रेमचंद्र की प्रमुख रचनाओं में से हो जाए शतरंज के खिलाड़ी, सवा सेर गेहूँ, ठीक है ना, शांति, कफन आदि ये हो जाएँगे मुंशी प्रेमचंद के कहानी। अगर भगवान दास की बात करते हैं तो भगवान दास हो जाएगा प्लेग की चुड़ैल। इनकी एक ये प्लेग की चुड़ैल जो है बहुत ही प्रसिद्ध रचना है, ठीक है ना, इसकी भगवान दास की, ठीक है ना। तो उनतीस का राइट आंसर हो जाएगा चंद्रधर शर्मा गुलेरी, यानी B is the right answer हो जाएगा क्वेश्चन नंबर उनतीस का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीस की ओर चलते हैं और आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर तीस है। अब क्वेश्चन नंबर तीस में बहुत ही सरल क्वेश्चन है, ठीक है ना। इसमें बात करें उर्वशी किसका काव्य है, उर्वशी किसका काव्य है, ठीक है ना। जयशंकर प्रसाद का, मैथिली शरण गुप्त का, रामधारी सिंह दिनकर जी का और महादेवी वर्मा जी का, ठीक है ना। तो उर्वशी किसने लिखी? सभी को मालूम होगा कि जयशंकर प्रसाद जी ने लिखी। किसने? जयशंकर प्रसाद जी ने। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, ठीक। अगर बात करते हैं कि इनकी रचनाएं एक बार मैं फिर से बताए दे रहा हूँ, ये जितने भी लेखक हैं, जयशंकर प्रसाद हो गए, मैथिली शरण गुप्त हो गए, रामधारी सिंह दिनकर हो गए और महादेवी वर्मा जी हो गए, ठीक है ना। तो इनकी एक बार रचनाएं फिर से बता देता हूँ, क्योंकि आज के सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन होगा, क्वेश्चन नंबर तीस। देखो जयशंकर प्रसाद जी की अगर बात करते हैं, ठीक, तो कामायनी हो जाएगी, ध्रुव स्वामिनी हो जाएगी, कंकाल हो जाएगा, तितली हो जाएगी और आंसू हो जाएगी और चंद्रगुप्त हो जाएंगे, ठीक है ना। अगर बात करते हैं मैथिली शरण गुप्त, अगर लिखना चाहो तो आप लिख सकते हैं मैथिली शरण गुप्त की रचनाएं साकेत, यशोधरा, जयद्रथ वध, पंचवटी, भारत भारती, ये मैं सभी पहले बता चुका हूँ। ये आज लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का, इस वजह से मैं सिर्फ बता रहा हूँ, ठीक है ना। अब क्वेश्चन नंबर इसी का, जैसे रामधारी सिंह दिनकर हो गए, अब इनकी रचना क्या है?
रेणुका हो गया, हुंकार हो गया, उर्वशी हो गया, रश्मिरथी हो गया, ठीक है ना। और अब बात करते हैं महादेवी वर्मा जी की। महादेवी वर्मा कौन कौन सी हैं? इनकी रचना यामा, नीरजा, दीपशिखा, ठीक है ना। यामा, नीरजा और दीपशिखा हो गई, ठीक है ना। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि अभी ये जो रामधारी सिंह दिनकर जी की रचनाएं बताई उसमें भी आपने उर्वशी बता दिया, और ये जो जयशंकर प्रसाद जी हैं उसमें भी उर्वशी बता दिया। तो देखिएगा यहाँ पर एक वो है कि जैसे उर्वशी हो गई, उर्वशी में अगर इनमें से आता है उर्वशी किसका काव्य है, ये अगर पूछ लिया जाए उर्वशी किसका काव्य है, तो इसका हमेशा राइट आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद। अगर केवल पूछे कि उर्वशी किसकी रचना है, ठीक है ना, अगर पूछे कि उर्वशी किसकी रचना है तब आप रामधारी सिंह दिनकर लगा सकते हैं, बट अगर पूछे कि उर्वशी किसका काव्य है तो वहाँ पर आएगा जयशंकर प्रसाद ही आएगा, ठीक है ना। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक ना। तो इस सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन हो गया, यानी उर्वशी किसका काव्य है तो जयशंकर प्रसाद आएगा। उर्वशी किसकी रचना है तो आप लगा सकते हैं रामधारी सिंह दिनकर जी का, ठीक है ना। तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और ये सेशन का आज ये लास्ट क्वेश्चन मैंने करवा दिया है। आप लोग चैनल को सपोर्ट करें, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, राधे राधे।